But rather go to the lost ship of the house of Israel लेकिन आप जाएए उन भटके हुए बनी इसराइल के पास भटके हुए यहुदी के पास इसा आले सलाम फरमाते हैं Gospel of Matthew में चैप्ट नमबर पंदरा वर्स नमबर चौबीस में मैं नहीं भेजा गया हूँ लेकिन भटके हुए बनी इसराइल के लिए मैं सरिफ यहुदी के लिए भेजा गया हूँ लेकिन जैसे gjएके हुआ कि जितने भी पैगंबर मुम्मद specifically के पहले आये वो बेंसे अपनी कौम अपनी उम्मद के लिए बहजे गये थे लेकिं कियुंके मुहम्मт s.a. आखी नबी थे आल्यतु अलाँ तला फरमाते सुरह आहजाब के सुरह नंबर 33 आए्ट नंबर 40 में मा कान महम्मद अबा अहद्म रिजालिकुम वला खिर रसूल्ला वा खात्म नबीन वकान लाहु बिकुल शैन अलिमा محمد صلی اللہ علیہ وسلم आप मर्दों में से किसके भी पिता नहीं है लेकिन वो अल्ला के रसूल है और खत्मिन नभी ने आखरी नभी है और अल्ला सबसे बहतर जाने वाला है क्योंकि मحمد صلی اللہ علیہ وسلم आखरी नभी थे आखरी रसूल थे वो सिर्फ मुसल्मानों या सिर्फ अर्बों के लिए नहीं भीजे गए थे अल्ला ताला फर्माते हैं सुरे अंबिया में सुरा नम्र 21 आएत नम्र 107 में हमने मحمد صلی اللہ علیہ وسلم को भेजा रहमत बना के सारे आलमों के लिए सारे जहां के लिए सारे इंसानियत के लिए अल्ला ताला फर्माते हैं सुरे सबा में सुरा नम्र 34 आएत नम्र 28 में हमने मحمد صلی اللہ علیہ وسلم को भेजा है एक आलमी पैगंबर जैसा बना के ताके वो लोगों को अच्छाई की तरफ बुलाए और बुराई से रोके लेकिन अक्सर इंसान आज भी इसको नहीं जानते क्योंके मحمد صلی اللہ علیہ وسلم आखरी पैगंबर थे आखरी रसूल थे वो सिर्फ अर्बो या सिर्फ मुसल्मानों के लिए नहीं भेजे गे थे वो सारी इंसानियत के लिए भेजे गे थे इसी लिए इनका तस्किरा इनकी पेशन गोई मुम्मद صلی اللہ علیہ وسلم की भवशेवानी हर है मजब के किताब में मौजूद है और जब हम बाइबल पढ़ते हैं बाइबल में भी मुम्मद صلی اللہ علیہ وسلم की भवशेवानी है अल्ला ताला फर्माते है एक अनपड नबी को जिसका जिकर तोरा और इंजील में है अल्ला ताला फर्माते है यहूद और इसाई मानेंगे वो अनपड नबी को जिसका जिकर तोरा और इंजील में है अल्ला ताला फर्माते है सुरे सफ में सुरा नमबर 61 आयात नमर छे में इसा इबन मर्यम जो मर्यम अलसलाम के बेटे थे भेजे गये थे बनी इस्राइल के लिए और उन्होंने कहा या बनी इस्राइल मैं एक पैगंबर भेजा गया हूँ अल्ला के तरफ से आप लोगों के लिए और रिकनफर्म करने के लिए तजबिक करने के लिए वो तोरा वो वही जो पहले आ चुकी है और ये बताने के लिए ये बशारत देने के लिए के एक पैगंबर आएगा उसका नाम है अहमद और अहमद एक दूसरा नाम है महम्मद सallallahu सलम के लिए तो पुरान में कई जगा लिखा है कि महम्मद स्वालाओं का जिकर उनकी पेशनगोई उनकी भविशेवानी तोरा और इंजील में भी है अब हम तस्किरा करेंगे बाइबल में महम्मद स्वालाओं की पेशनगोई के बारे में भविशवानी के बारे में Old Testament में लिखा हुआ है Book of Deuteronomy में Chapter No.8 Verse No.8 में खुदा कह रहे है मुसा लिख सलम से I shall raise the upper prophet from among thy brethren likened to thee and I shall put my words into his mouth and he shall command all that I say खुदा कहते हैं मुसा लिख सलम से मैं एक ऐसा पैगंबर लाऊँगा आपके ब्रादरी में से जो आपके जैसा होगा और मैं अपने अलफाज उनके मुँ में दालूँगा और जो कुछ मैं कहुँगा वो पैगंबर दोड़ाएगा ये पेशन गई कई इसाई कहते हैं ये इसा लिख सलम की तरफ इशारा कर रही है जीजिस क्राइस के तरफ इशारा कर रही है और जब हम उनसे पुछते है ये पेशन गई क्यों इसा लिख सलम की तरफ इशारा कर रही है तो हमारे इसाई भाई कहते है इस पेशनगोई में लिखा है कि आने वाला पैगंबर मुसा लिए सलाम की तरह होगा और इसा लिए सलाम मुसा लिए सलाम जैसे थे और वो कहते है कि इसा लिए सलाम और मुसा लिए सलाम दोनों अल्ला के भेज़ेवे पैगंबर थे और दोनों यहुद थे अगर ये दो नुक्ते काफी है इस पेशनगोई इस भवश्यवानी को पूरा करने के लिए तो जितने पैगंबरों का जिकर है बाइबल में मुसा अले सलाम के बाद सारे पैगंबर इस भवश्यवानी को पूरा करते है सारे पैगंबर जिसका जिकर बाइबल में है मुसा अले सलाम के बाद वो अल्ला के पैगंबर थे और यहुद थे मिसाल के तोर पर डैनियल, आईजाया, एजिकील, सॉलिमन, जॉन में पीथ भी अपन दे मौल ये सारे पैगंबर पेशन गोई को पूरा करते हैं लेकिन जब हम तहकीक करते हैं हमें पता चलता है कि ये पेशन गोई बुक अफ डिटॉनमी चैप्टर 18 वर्स 18 की इशारा कर रही है सिर्फ मौम्मद सॉल्ला सलम के तरफ क्यूंकि इस पेशन गोई में लिखा है एक पेखंबर आएगा जो आपकी ब्रादरी में से रहेगा और हम जानते है कि अरब यहुद की ब्रादरी में से हैं और आगे लिखा है लाइक अंटू दी मुसा अले सलम जैसा हम जब तहकीक करते हैं पता लगता है कि मुसा अले सलम जैसे थे चूंकि मुसा अले सलम और मुसा अले सलम दोनों कुद्रती तोर पे पैदा हुए थे दोनों के वालदा थे और वालिद थे लेकिन इसा अले सलम कुद्रती तोर पे नहीं पैदा हुए वो एक मौजज़ा से पैदा हुए उनकी वालदा थी लेकिन वालिद नहीं थे वो बिना पिता के पैदा हुए इसलिए इसा ले सलाम मुसा ले सलाम जैसे नहीं है लेकिन मुहम्मद सल्लाव सल्लम मुसा ले सल्लम जैसे है मुहम्मद صف음 मुसा अलहिए सल्मопे el जी जी तर दोनों ने शादी की और उनके बच्चे थे इसाले सल्म premi ने शादी की न न में उनके बच्चे थे हम जब बाइबल पढ़ते मैं पता लगता है इसलिए इसाले सल्म मुसा अले सल्म जीसे नहीं है लेकिन मुहम्मद ﷺ मुुसा अलिए सलम जैसे है मुहम्मद ﷺ और मुुसा अलिए सलम दोनों की मौत एक कुद्रती मौत थी They had a natural death लेकिन एसा अलिए सलम He did not die naturally उनकी मौत कुद्रती मौत नहीं थी तुरान मजीद में लिखा है सुरा निसा में सुरा नमबर चार आयत नमबर 158 में कि अल्ला सुभाना वताला ने इसा अलिए सलम को जिन्दा उठा लिया अपनी तरफ हम मानते हैं कि इसा अलिए सलम की मौत नहीं हूँ और बाइबल में भी जब हम पढ़ते हैं मैं ये थाबित कर चुका हूँ मेरे दूसरी तकरीर में वास जीजेस रियली कुरूसिफाइट पीस बेपने कि इसा अलिए सलम को जिन्दा उठाया गया था उनकी मौत नहीं लेकिन आम इसा ये मानते हैं कि इसा अलिए सलम सुली पे चड़ाये गए थे ये वक्त नहीं है बहस करने का क्या वो सुली पे चड़ाये गए थे क्या उठाया गया है जिन्दा उने लेकिन दोनों मुसल्मान और इसा ये मानते हैं कि इसा अलिए सलम कुद्रती मौत उनकी नहीं हुई इसलिए इसा अलिए इसा अलिए सलम मुसा अलिए सलम जैसे नहीं है और मुसा अलिए सलम मुसा अलिए सलम जैसे है मुसा अलिए सलम और मुसा अलिए सलम दोनों को उनके लोगों ने कबूल फरमाया उनके लोगों ने कबूल किया कि ये अल्ला के बहजेवे बेगंबर थे लेकिन बाइबल में इसका जिकर है गॉस्पल आफ जौन में चैप्ट नमबर वन वर्स नमबर ट्यारा कि इसा अले सलम के लोगों ने उन्हें कबूल नहीं किया वेन ही अप्रोश्ट इस ओन इस ओन डिड नॉट रिसीव इं वो जब अपने लोगों के पस गए उन्होंने उसे माना नहीं इसलिए इसा अले सलम मुससा अले सलम जेसे नहीं thaowski और मुहमत स़लम जेसे है मुसा अले सलम और मुहमत स़लम दोनो اپने दोर में हाकिम थे उसके मानी वो हमानी की या जिन्दगी की लेकिं इसा अले सलाम इस दुनिया के हाकिम नहीं थे इसा अले सलाम फरमाते हैं गॉस्पल अफ जॉन में चैप नंबर 18 वर्स नमर 36 में माइ किंडम इस नॉट अफ दिस वर्ल्ड मेरी सल्तनत इस जमीन पर नहीं है इस दुनिया में नहीं है इसी लिए इसा अले सलाम मुसा अले सलाम जैसे नहीं है और मुहम्मद सल्लाव सल्लम मुसा अले सल्लम जैसे है कई यक्सानियत है मुहम्मद صلی اللہ علیہ وسلم और मुसा लिए सलाम दोनों ने एक नई शरीयत ले आए लेकिन इसा लिए सलाम कोई नई शरीयत नहीं लेकिया है वो पुरानी शरीयत को तस्दीक करने के लिए आये थे और इसका दिकर बाइबल में भी है इसलिए ईसा लिए सलाम मुसा लिए सलाम जैसे नहीं है और मुहम्मद صلی اللہ علیہ وسلم मुसा लिए सलाम जैसे है इसके ये पता लगता है कि ये पेशन गोई बुक अफ डुटानमी चैप्ट नमर 18 सिर्फ मुहम्मद صلی اللہ علیہ وسلم की तरफ इशारा कर रही है